एक महतुपूर्ण पहलू ये है कि जितना खाना चाहिए लोग उससे कहीं जादा खारें पहले भोजन और दूसरे भोजन में आठ घंटे का अंतर होना चाहिए आपको जो भी स्वास्त संबंदी समस्याएं हैं उनमें से कम से कम 50% 6 हफते में ठीक हो जाएंगी नमस्कारम सद्गरू भारत में पवित्र दिनों पर उपवास रखनी की परमपरा प्राचीन समय से चली आ रही है लेकिन बहुत से भारतियों को लगता है कि ये अवग्यानिक और अतारकिक है लेकिन अब उपचार से होने वाली वोटोफेजी पर हुए शोध को नोबल परुसकार दिया गया है मैं खुद इस साल कभी कभी पवास रखने लगा हूँ तो ऐसे फाइदमन पुरानी परमपराओं को तकिया नूसी क्यों बताया जाता है और फिर पस्चिमी समर्थन मिलने के बाद तुरंट लगोग किया जाता है क्योंकि आपकी तवचा का रंग सही नहीं है मैं इस बारे में चालिस सालों से बोल रहा हूँ ठीक है? और मैंने हजारों लोग देखें जो स्वस्थ और खुशाल हो जाते हैं सिर्फ इस लिए कि वे हर समय इंधन नहीं भरते रहते जबकि टंकी बह रही हो योग केंद्र में सभी लोग सुबह 10 बजे खाते हैं और शाम को 7 बजे हम बहुत सी शारिरिक गतिविधिया करते हैं आश्रम के अंदर गाडिया नहीं हैं वो एक बड़ी जगा है सभी या तो चलते हैं या साइकल चलाते हैं डाइनिंग हॉल जाने के लिए भी एक किलोमीटर चलना पड़ता है ओफस जाने के लिए भी आधे से एक किलोमीटर चलना पड़ता है इस तरह लोग हर समय शारिरिक काम करते रहते हैं तो हर कोई दो पहर साड़े तीन या चार बजे तक काफी भूखा होता है वे काफी भूखे होते हैं लेकिन हमने उसे जीवन का एक हिस्सा बना लिया है क्योंकि पेट खाली होना और भूख लगना दो अलग लग चीज़े हैं भूख मतलब आपकी उर्जा का स्तर कम हो रहा है लेकिन पेट खाली होना अच्छा है योग विज्ञान में और आज आधनिक विज्ञान भी इससे सैमत हो रहा है लेकिन जो हम अपने अनुभव से जानते हैं आपका शरीर और आपका दिमाग सबसे अच्छे से तभी काम करता है जब आपका पेट खाली हो तो हम हमेशा सुनिश्चित करना चाहते हैं कि हम इस तरह से खाएं कि हम चाहें जितना भी खाएं हमारा पेट जादा से जादा दो से ढ़ाई गटे में हमेशा खाली हो जाए तो हम हमेशा भूखे सोने जाते हैं लोगों को लगता है कि वह सो नहीं सकते सो सकते हैं असतन, 25 सालों तक असतन मैं बस ढ़ाई से 3 गटे सोया इन दिनों में थोड़ा जादा सो रहा हूँ मैं साड़े तीन से साड़े चार घंटे के बीच सो रहा हूँ जबकि मैं बहुत जादा यात्राइं कर रहा हूँ बहुत जादा यात्राओं से मेरा मतलब है अगर मैं अगले कुछ दिनों की यात्रा बताओं तो आप कुर्सी से गिर जाएंगे हाँ, क्या मैं आपको बताऊं नहीं, जरूरी नहीं है क्योंकि अगले दस दिन में मैं पांच अलग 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 देशों में रहूँगा वहां मुझे नहीं पता कितने कारिक्रम होंगे हर तरह के कारिक्रम तो आप ये सिर्फ इस लिए कर पाते हैं क्योंकि आप जरूरत से ज़ादा नहीं खाते, ये बहुत महतुपून है हर कोई दो बार खाता है मैं आम तोर पर सिर्फ एक बार खाता हूँ शाम को साड़े चार-पांच बजे क्योंकि मुझे पसंद नहीं कि मैं प्लेट के सामने बैठ कर चिंता करूँ कि कितना खाना है मुझे अच्छे से खाना पसंद है तो अगर मैं शाम साड़े चार या पांच बजे खाता हूँ तो फिर अगले दिन ही खाता हूँ क्या ये काफी है? क्या मैं ठीक लग रहा हूँ? हलो? मैं आपके मरीजों जैसा नहीं दिख रहा है न? मैं आपके पास नहीं आऊंगा क्योंकि शरीर में कोई भी जरूरी सुधार और शुद्धी तब होती है जब आपका पेट खाली हो ये बहुत जरूरी है वरना कोशिकाओं के स्थर पर शुद्धी नहीं हो पाती आप चीजें इखटी करते हैं फिर हर तरह के परिशानिया होती है पहली चीज है शरीर में आलस्य आलस्य के कई स्थर होते हैं अगर आपने उन सभी पर ध्यान ना दिया हो तो जितना समय आप सोते हैं वो आलस्य है आप सभी यहां सोने आए हैं या जीने के लिए है ना यहां मतलब यहां नहीं मेरा मतलब है जीवन में आप जीना चाहते हैं या जीवन जीना चाहता है है ना लेकिन क्योंकि आपने अमेरिकी डॉक्टरों की बात की तो ये अब यहां भी शुरू हो गया है सभी अमेरिकी डॉक्टर्स कहते हैं आपको कम से कम 7-8 घंटे सोना चाहिए इसका मतलब है आपके जीवन के एक तिहाई हिस्से में आपको सोना चाहिए 2-3 घंटे और टॉलेट नहाने और खाने वगएरा में चले जाते हैं तो आपके जीवन का 50% हिस्सा बस रख रखाव में चला गया मान लीजिए आपके पास एक मोटर साइकल या कार है जो एक महीने में एक बार सर्विस के लिए जाती है तो उसे रखना ठीक है मगर वो महीने में 15 दिन की सर्विस लेती हो तो ये परेशानी है, है की नहीं? बहुत से लोगों ने अपने सिस्टम को परेशानी बना लिया है क्योंकि उनका अपना शरीर उनके जीवन में एक बहुत बड़ी रुकावट है वो जो भी करना चाते हैं, उनका शरीर उनके करने नहीं देता तो इसके कई पहलू है एक महतुपूर्ट पहलू ये है कि जितना खाना चाहिए, लोग उससे कहीं जादा खा रहे है सिर्फ इस लिए, क्योंकि उनके कहा जाता है कि आपको जादा खाना चाहिए, वरना आप कमजोर हो जाएंगे नहीं, अपने शरीर को ठीक रखने का एक तरीका है आज हर कोई कम इंधन लेने वाली कार और मोटर साइकल बनाना चाहता है इसका मतलब क्या है, अगर मशीन कुशलता से चलेगी, तो कम इंधन खर्च होगा तो अगर यहां बैठे हुए, आप बहुत आराम में हैं, तो यह कम इंधन लेगी अगर आप हर समय ऐसे होंगे तो यह और ज़्यादा भोजन मांगेगी, यह आपको विवश करेगी तो यह नया नाम, Intermittent Eating आपको देखना चाहिए, अमेरिका में लोग हमारे कारिक्रमों में आते हैं हमारे कारिक्रम 10 से 12 घंटे चलते हैं तो लेकिन वे कुछ बिस्किट या कुछ और लाते हैं वे कहते हैं मुझे शुगर प्रॉबलम है, इसलिए मुझे खाना पड़ता है मुझे खाना ही पड़ता है मैं कहता हूँ, आप बस यहां रहेगे, आप नहीं मरेंगे मैं सुनिशित करूँगा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे कारिक्रम में कोई मर जाये, ठीक है मैं यह सुनिशित करूँगा पहले दिन, नहीं नहीं, मुझे खाना पड़ेगा तीसरे दिन तक, वे सब कुछ छोड़ देते हैं बारा घंटे बिना भोजन के बैठते हैं, और वो बिल्कुल ठीक रहते हैं देखे, सेहत ऐसी चीज नहीं है, जिसे आप बाहर से बनाते हैं सेहत आपको भीतर से पैदा करनी होती है अगर कुछ परेशानी हो, तो आप बाहरी मदद ले सकते हैं हर समय अगर आपको कोई परेशानी है, मतलब क्या, आप एक खराब मशीन है हाँ? हर समय आपको कोई परेशानी है, क्यों? इसे ऐसे नहीं डिजाइन किया गया है, इसे सेहत के लिए बनाया गया है आपके शरीर की हर कोशिका को सेहत पैदा करने के लिए बनाया गया है, है न? वे सभी सेहत पैदा करने के लिए महनत कर रही हैं, सिवाए आपके तो योग में कम से कम आठ घंटों के अंतराल की सला दी जाती है एक भोजन से दूसरे भोजन के बीच 8 घंटे का अंतर होना चाहिए अगर आप ऐसा करें तो आप देखेंगे कि आपकी आधी स्वास्ते समस्याएं आपको जो भी स्वास्ते संबंदी समस्याएं हैं उनमें से कम से कम 50 प्रतिशत 6 हफ्तों में चली जाएंगी अगर आप कुछ और चीजे करें जो आपको फिलाल थोड़ी कठोर लग सकती हैं अगर आपके जीवन में कोई छोटा योग अभ्यास है या कोई ध्यान की प्रक्रिया है तो आप देखेंगे कि 90 प्रतिशत समस्याएं चली जाएंगी 10 प्रतिशत अगर फिर भी रहती हैं तो उनका उपचार हो सकता है फिलाल हेल्थ केर सिस्टम कुछ ऐसा हो गया है मुख्य रूप से जहां भारी इंशॉरंस पॉलसी होती है लोग हर तरह का कच्रा खाते हैं और पीते हैं और डॉक्टर को जाकर कहते हैं मुझे ठिक करो यह ऐसे काम नहीं करता